हरियाणा से जुड़ी हर लेटेस्ट अपडेट के लिए घंटी बजाएं और सब्सक्राइब करें S T V Haryana news, सच के साथ खबरें बेबाक।
खबरों का सिलसिला शुरू करते हैं। लोकसभा चुनाव के बीच कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी की नागरिकता का मामला गर्मा गया है। अब इस संबंध में गृह मंत्रालय ने राहुल गांधी को नोटिस जारी कर दिया है, जिसमें राहुल गांधी से पंद्रह दिन के अंदर जवाब मांगा गया है। मंत्रालय ने राहुल गांधी को यह नोटिस भारतीय जनता पार्टी के राज्यसभा सांसद सुब्रमण्यम स्वामी की शिकायत पर भेजा है। उनतीस अप्रैल को नागरिकता निदेशक बी सी जोशी की तरफ से भेजे गए इस नोटिस में राहुल गांधी से पूछा गया है कि कंपनी के दस्तावेज में आपकी नागरिकता ब्रिटिश घोषित की गई है, इस पर आप सही तथ्य साझा करें। कांग्रेस के मीडिया प्रभारी रणदीप सुरजेवाला ने कहा है कि राहुल गांधी जन्म से भारतीय हैं, हमेशा रहेंगे। उन्होंने आरोप लगाया कि बीजेपी अपनी नाकामियों से भागने की कोशिश कर रही है, इसलिए इस तरह की फर्जी बहस को जन्म दिया जा रहा है। लोकसभा चुनाव के पांचवें चरण के लिए देश में प्रचार जोरों पर है। बिहार के मुजफ्फरपुर में मंगलवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विशाल जनसभा को संबोधित किया। इस जनसभा में पीएम मोदी के साथ बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और केंद्रीय मंत्री रामविलास पासवान भी मौजूद रहे। रैली में पीएम मोदी ने कहा कि चार चरणों के चुनाव के बाद विपक्षी चारों खाने चित हो गए हैं। आने वाले तीन चरण विपक्ष की हार कितनी बड़ी होगी ये तय करेंगे। उन्होंने कहा कि ये लहर नहीं है, ललकार है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि विपक्ष इस बार सरकार बनाने के लिए नहीं बल्कि अपने सांसदों की संख्या बढ़ाने में लगा है, लेकिन अगर इनकी ताकत बढ़ी तो बिहार में एक बार फिर लूटपाट की घटनाएं बढ़ सकती हैं। मुख्यमंत्री मनोहर लाल लगातार बीजेपी प्रत्याशी के समर्थन में प्रचार प्रसार करने में जुटे हुए हैं। मंगलवार को उचाना हलके में सीएम खट्टर ने हिसार से बीजेपी उम्मीदवार बृजेंद्र सिंह के समर्थन में कई जनसभाओं को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने बृजेंद्र सिंह को ज्यादा से ज्यादा वोट देकर विजयी बनाने की अपील की। वहीं सीएम खट्टर ने कहा कि आज आपके सामने प्रधानमंत्री के लिए दो उम्मीदवार हैं। एक तरफ तो देश को समृद्ध सशक्त बनाने वाले नरेंद्र मोदी हैं और दूसरी ओर राहुल गांधी है, जिनके नाम पर वोट मांगने में खुद उनकी पार्टी के लोग को डर लगता है। अब जानता है अब जनता को ये तय करना है कि वो किसे देश की बागडोर सौंपना चाहती है। बीजेपी लोकसभा प्रभारी कलराज मिश्र ने पानीपत का दौरा किया। इस दौरान कलराज मिश्र ने जनता से बीजेपी प्रत्याशी संजय भाटिया को वोट देने की अपील की। वहीं कलराज मिश्र ने कहा कि बीएसपी और एसपी के कार्यकर्ता भी यही सोच रहे हैं कि अगर मुख्यमंत्री का चुनाव होता तो अखिलेश और मायावती को वोट देते, लेकिन सेंटर की सरकार मोदी की होनी चाहिए। इतना ही नहीं, कलराज मिश्र ने दावा भी किया कि हरियाणा में बीजेपी दस की दस सीटें जीतेगी।
दिल्ली के सी एम अरविंद केजरीवाल और प्रत्याशी दुष्यंत चौटाला ने सोनीपत में रोड शो किया। इस दौरान आप प्रदेश अध्यक्ष नवीन जयहिंद समेत जे जे पी के कई बड़े नेता रोड शो में मौजूद रहे। वहीं दुष्यंत और केजरीवाल ने सोनीपत से जे जे पी प्रत्याशी दिग्विजय चौटाला के पक्ष में लोगों से वोट की अपील की। इस दौरान केजरीवाल ने कांग्रेस और बी जे पी पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि हुड्डा सरकार ने प्रदेश को लूटने का काम किया है। साथ ही कहा कि बी जे पी ने छत्तीस बिरादरी का भाईचारा बिगाड़ने में कोई कसर नहीं छोड़ी। वहीं दुष्यंत चौटाला ने भी सरकार को जमकर के घेरा। उन्होंने कहा कि सोनीपत के साथ जो हुआ है वो आगे ना हो, इसलिए युवा को वोट दे। इस दौरान दिग्विजय चौटाला ने भी कहा कि रोड शो का मकसद सभी को एकत्रित कर विपक्षियों को हराना है। सोनीपत में रोड शो के दौरान जे जे पी नेता दुष्यंत चौटाला, जे जे पी उम्मीदवार दिग्विजय चौटाला, आप संयोजक अरविंद केजरीवाल और आप उम्मीदवार नवीन जयहिंद ने Haryana News से खास बातचीत की। लोकसभा चुनाव के मद्देनजर पंजाब और चंडीगढ़ के लिए कांग्रेस पार्टी ने स्टार प्रचारकों की लिस्ट जारी कर दी है। लिस्ट में कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी, यू पी ए अध्यक्ष सोनिया गांधी, पूर्व पी एम मनमोहन सिंह और हाल ही में पार्टी की सदस्यता लेने वाले दलित नेता उदित राज समेत पार्टी के चालीस नेताओं के नाम शामिल हैं। छठे चरण में होने जा रहे चुनाव के लिए कांग्रेस ने हरियाणा की दस लोकसभा सीटों पर चालीस स्टार प्रचार मैदान में उतारे हैं। हरियाणा कांग्रेस कमेटी के प्रदेश अध्यक्ष और सिरसा लोकसभा सीट से कांग्रेस उम्मीदवार डॉक्टर अशोक तंवर ने मीडिया को जानकारी देते हुए बताया कि एक मई से हरियाणा में स्टार प्रचारक अपनी कमान संभालेंगे। हरियाणा के कांग्रेस स्टार प्रचारक के तौर पर सोनिया गांधी, कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी, महासचिव प्रियंका गांधी, पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह समेत कई दिग्गजों को रण में उतारेंगी। और उन्होंने बताया कि स्टार प्रचारकों की जिस तरह इलाके में जा जाकर जरूरत होगी वहां वहां स्टार प्रचारक जनता से रूबरू भी होंगे। साथ ही अशोक तंवर ने कहा कि जैसे जैसे हरियाणा में चुनाव के दिन नजदीक आ रहे हैं वैसे वैसे कांग्रेस मजबूत हो रही है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस अपनी बात लोगों तक पहुंचाने में कामयाब हो रही है। एच एल पी नेता गोपाल कांडा का कांग्रेस को समर्थन देने के सवाल पर बोलते हुए अशोक तंवर ने कहा कि राजनीति संभावनाओं का खेल है और गोपाल कांडा बड़े भाई है और वो जन समर्थन दे सकते हैं। साथ ही बी जे पी और इनेलो को आड़े हाथों लेते हुए तंवर ने कहा कि दोनों ही पार्टियां डेरों पर कब्जा करना चाहती हैं। हिसार से बी जे पी उम्मीदवार बृजेंद्र सिंह के समर्थन में बी जे पी के नेता लगातार चुनावी प्रचार कर रहे हैं। मंगलवार को भिवानी महेंद्रगढ़ से सांसद धर्मवीर सिंह ने बृजेंद्र सिंह के समर्थन में जनसंपर्क अभियान कर लोगों से उन्हें वोट देने की अपील की।
इस दौरान धर्मवीर सिंह ने कांग्रेस पर निशाना साधते हुए कहा कि नामांकन से दो दिन पहले तक उनके प्रत्याशी उनके पास प्रत्याशी तक नहीं थे। वहीं इस मौके पर मौजूद बृजेंद्र सिंह ने कहा कि जनता राष्ट्रवादी नीति और देश हित के लिए बीजेपी को वोट देकर के एक बार फिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री बनाए। फरीदाबाद से बीजेपी प्रत्याशी कृष्णपाल गुर्जर के विरोध की आग थमने का नाम नहीं ले रही है। ग्रेटर फरीदाबाद में एक बार फिर मूलभूत सुविधाओं के ना मिलने से नाराज लोगों ने कृष्णपाल गुर्जर के खिलाफ सैकड़ों की संख्या में इकट्ठे होकर के गुर्जर और बीजेपी मुर्दाबाद के नारे लगाए। लोगों का कहना है कि पिछले पंद्रह दिन से न्यू भूपानी कॉलोनी में बिजली नहीं आ रही है, जिसके चलते लोगों को भारी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। लोगों ने बताया कि वो पिछले पंद्रह दिन से सांसद, पार्षद और बिजली दफ्तर के चक्कर काट रहे हैं, लेकिन अब तक कोई सुनवाई नहीं हुई है। लोगों ने कहा है कि पिछले पांच साल में उन्हें कोई मूलभूत सुविधाएं नहीं मिल पाई हैं। इनेलो पार्टी को एक और बड़ा झटका लगा है। गोहाना के शहरी प्रधान अरुण बड़ोक ने इनेलो को अलविदा कह दिया है। बड़ोक ने पार्टी छोड़ राज्य मंत्री मनीष ग्रोवर की मौजूदगी में बीजेपी में शामिल हुए। वहीं इस दौरान अरुण बड़ोक ने कहा कि इनेलो में दो फाड़ होने से इनेलो पार्टी खत्म हो चुकी है, जिस कारण आज वो पार्टी छोड़ बीजेपी में शामिल हुए। वहीं राज्य मंत्री मनीष ग्रोवर ने कहा कि आज देश हित में दूसरी पार्टियों को छोड़ बीजेपी में शामिल हो रहे हैं। वहीं उन्होंने पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा के सी एम मनोहर लाल खट्टर के इस्तीफे के बयान पर निशाना साधते हुए कहा कि तेईस मई को मुख्यमंत्री को नहीं भूपेंद्र सिंह हुड्डा को इस्तीफा देना पड़ेगा। बाप बेटे दोनों ही हरियाणा की राजनीति से बाहर निकलेंगे। अब हरियाणा में इनका कुछ भी नहीं हो सकता। सिरसा के चौधरी देवीलाल विश्वविद्यालय के मल्टीपर्पज हॉल में कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस दौरान मेगा शो रिहर्सल में चुनाव की प्रक्रिया बारीकी से समझाई गई। साथ ही ए पी ओ को वीडियो के माध्यम से ई वी एम और वी वी पैट मशीनों के संचालन के बारे में भी समझाया गया। अतिरिक्त उपायुक्त मनदीप कौर ने बताया कि ग्यारह मई को फाइनल रिहर्सल की जाएगी, जिसमें सभी पी ओ ए पी ओ को ये जानकारी मिलेगी कि उन्हें कौन सा बूथ अलॉट किया गया है। पी ओ ए पी ओ की मदद के लिए sector officers, micro observer, zonal magistrate तथा बी एल ओ भी लगाए गए ताकि मतदान प्रक्रिया सुचारू रूप से हो सके। ग्रुप डी में नौकरी का झांसा देकर के गोहाना में एक साथ कई लोगों से ठगी का मामला सामने आया, जहां लोगों से लाखों रुपए हड़प लिए गए हैं, लेकिन नौकरी फिर भी नहीं लगी है। नौकरी नहीं लगने के बाद लोगों ने जब पैसे वापस मांगे तो जान से मारने की धमकी दी गई, जिसकी शिकायत गोहाना सिटी थाना पुलिस में दी गई। फिलहाल मामले में दोनों आरोपियों के खिलाफ केस दर्ज कर जांच की जा रही है, लेकिन अभी तक किसी की गिरफ्तारी नहीं हुई है। लोहारू हल्के बहल की अनाज मंडी में बड़ी संख्या में किसानों ने भारतीय किसान यूनियन के बैनर तले एकत्रित होकर के प्रशासन के खिलाफ प्रदर्शन किया। दरअसल किसानों को रजिस्ट्रेशन के लिए रविवार तक का समय दिया गया था, लेकिन तय सीमा तक रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ, जिससे गुस्साए किसानों ने धरना शुरू कर दिया। धरने को संबोधित करते हुए बी के यू के युवा प्रदेश अध्यक्ष रवि आजाद ने कहा कि बहल क्षेत्र के तेरह सौ और भिवानी जिले के करीब सात हजार किसान ऐसे हैं जिन्होंने फसल ऑनलाइन कराने के लिए फॉर्म जमा किए हुए हैं।
लेकिन विभाग की वेबसाइट बंद होने से सरकार और प्रशासन की गलती से इन किसानों के रजिस्ट्रेशन नहीं हुए हैं। ऐसे में किसानों की मांग है कि उनकी फसल की खरीद हो, फिर चाहे सरकार ऑनलाइन करे या मैनुअली करे, इससे उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। पानीपत किसान यूनियन के प्रधान सुरेश ने प्रशासन से मांग की है कि जल्द से जल्द सरसों खरीद में पांच क्विंटल एकड़ की शर्त हराकर किसानों की फसल सभी मंडियों में खरीदी जाए। साथ ही उन्होंने कहा कि अधिकारियों और व्यापारियों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाए। वहीं दिसंबर दो हज़ार अठारह तक ट्यूबवेल कनेक्शन पर कृषि विभाग द्वारा लगाई गई शर्तों को हटाकर के एक महीने के अंदर सभी के कनेक्शन दिए जाएं। गेहूं का भाव दिल्ली की तर्ज पर एक दो हजार ग्यारह रुपए कुटेल दिए जाए। वहीं सुरेश दहिया ने चेतावनी भी दी है कि अगर हमारी मांगें पूरी नहीं हुई तो आने वाले समय में धरना प्रदर्शन किया जाएगा और चुनाव में किसान हरियाणा के सी एम खट्टर को अच्छा सबक सिखाएंगे। खरखौदा के फिरोजपुर कुतुब रोड पर बीती रात शॉर्ट सर्किट के कारण एक केमिकल फैक्ट्री में आग लग गई। देखते देखते आग ने भयानक रूप धारण कर लिया, जिससे आग की लपटें पूरी गली में फैल गई। मौके पर काम कर रहे मजदूरों ने भाग करके अपनी जान बचाई। वहीं आग की सूचना फायर ब्रिगेड को दी गई। मौके पर पहुंची दमकल की गाड़ियों ने कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया। पलवल में एन जी टी के आदेशों की लगातार अवहेलना की जा रही है। आपको बता दें कि किसान हर रोज खेतों में पराली जलाते हुए नजर आते हैं, जिससे प्रदूषण का स्तर लगातार बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। वहीं कृषि विभाग की ओर से अभी तक कोई कार्रवाई नहीं की गई है। इसको लेकर के कृषि एवं किसान कल्याण विभाग पलवल के उपनिदेशक डॉक्टर महावीर सिंह ने बताया कि पर्यावरण प्रदूषण को ध्यान में रखते हुए खेतों में गेहूं के फसल अवशेष जलाने पर प्रतिबंध है। बढ़ते प्रदूषण को देखते हुए जिले में फसल अवशेष जलाने के संवेदनशील क्षेत्रों की पहचान की जा रही है। पलवल में पुलिस ने एक इनोवा गाड़ी से चौबीस पेटी देशी शराब बरामद की है। एक युवक की शिकायत के आधार पर कार्रवाई की गई है। शराब के साथ गाड़ी चालक को भी गिरफ्तार किया गया। वहीं पुलिस अभी आरोपी से पूछताछ में जुटी हुई है। देश में बुजुर्गों की मदद के लिहाज से हर महीने उनको वृद्धा पेंशन देने का वादा सरकार की ओर से किया गया। पेंशन पाने वाले बुजुर्ग की उम्र साठ साल तय की गई, लेकिन नीलोखेड़ी का चौरासी साल का ये बुजुर्ग अभी तक पेंशन का भोगी नहीं बन पाया है। बुजुर्ग खरेशिया ने बताया कि वोटर कार्ड बनवाने के लिए भी उसे नगर पालिकाओं के चक्कर काटने पड़ रहे हैं, लेकिन उसकी वोट अभी तक बनी नहीं है। पेंशन बनना तो दूर की बात है, बार बार आवेदन करने पर सरकारी विभाग में उनकी कोई सुनवाई नहीं हो रही है। गांव खिरबी के लोगों ने गोचारे की जमीन को लेकर के पंचायत का विरोध किया। दरअसल जिस जमीन की लेकर के गांव वाले गोचारे के लिए इस्तेमाल करते हैं, उस जमीन को पंचायत ने उपजाऊ के लिए पट्टे पर छोड़ दिया है, जिसे लेकर के ग्रामीणों ने होडल पंचायत कार्यालय का घेराव कर पंचायत सेक्रेटरी के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। ग्रामीणों के प्रदर्शन की सूचना मिलते ही पंचायत अधिकारी मौके पर पहुंचे और गुस्साए ग्रामीणों को समझा बुझाकर के वापस लौटा दिया। पंचायत अधिकारी के आश्वासन से संतुष्ट ग्रामीणों ने प्रदर्शन खत्म किया। कुरुक्षेत्र के पिहोवा उपमंडल में एस I T team को बड़ी कामयाबी हासिल हुई है, जहां पुलिस ने नाकेबंदी के दौरान एक कार से करीब बीस लाख चालीस हजार रुपए बरामद किए। आपको बता दें कि चुनाव के मद्देनजर चुनाव आयोग की तरफ से नाके लगाए हुए थे, जिससे कि एस I T team को गाड़ियों की चेकिंग के दौरान कामयाबी हासिल हुई। प्रदेश भर में गुंडागर्दी चरम पर है। आए दिन गुंडागर्दी के मामले सामने आते रहते हैं, लेकिन प्रशासन इस ओर ध्यान नहीं दे रहा है। एक ऐसा ही मामला फरीदाबाद से आया है, जहां पर बदमाशों ने एक युवक की बुरी तरह से पिटाई की है, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हुआ है। इस वीडियो में युवक मदद की गुहार लगा रहा है, लेकिन बेखौफ बदमाश हाथों में लाठी डंडे लेकर के युवक पर ताबड़तोड़ वार कर रहे हैं। पुलिस का कहना है कि दोनों गुटों की आपस में रंजिश है, जिसके चलते एक गुट ने दूसरे गुट की युवक की पिटाई की है। फिलहाल पुलिस ने आरोपी युवकों के खिलाफ मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। करनाल के सैनिक कॉलोनी में एक घर में जोरदार ब्लास्ट हुआ। आसपास के घरों में भी इस ब्लास्ट की वजह से काफी नुकसान हो गया। घर की दीवारें में बड़ी बड़ी दरारें आ गई। इतना ही नहीं, घर में रखा सामान भी टूट गया। हालांकि ब्लास्ट के कारणों का अभी तक खुलासा नहीं हुआ है और ये पाया गया है कि घर में रहने वाला परिवार सुरक्षित है। पुलिस के आला अधिकारियों ने मौके पर पहुंचकर के घटना की जांच की है। पंजाब में एक बेटी के साथ हुए रेप और हत्या के विरोध में टोहाना के लोगों ने कैंडल मार्च निकालकर के रोष प्रदर्शन किया। लोगों ने डॉक्टर भीमराव अंबेडकर चौक पर केंद्र और राज्य सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की और देश में हो रहे जघन्य अपराधों के लिए सरकार को जिम्मेदार ठहराया। साथ ही अपराधियों को सजा दिलाने की मांग उठाई। लोगों का कहना है कि सरकार को देश में बेटियों के साथ हो रहे इस तरह के घोर अपराधों की जिम्मेदारी लेते हुए उचित कदम उठाने चाहिए। सोमवार सुबह गांव बड़मली के पास के M P K J P zero point पर युवक का शव मिलने से आसपास के लोगों में सनसनी फैल गई। ग्रामीणों ने सरपंच को इसकी सूचना दी, जिसके बाद सरपंच राकेश ने थाना पुलिस को इत्तला किया। सूचना मिलते ही एस आई रविंद्र कुमार टीम के साथ मौके पर पहुंचे और शव को कब्जे में ले लिया। पुलिस के मुताबिक युवक के चेहरे और सिर पर ईंट पत्थर से हमला कर उसकी हत्या की गई है। वहीं पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर के सरपंच राकेश के बयान पर अज्ञात लोगों के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है। बच्चे आजकल सेल्फी और गेम के चक्कर में अपनी जान जोखिम में डाल लेते हैं और सेल्फी अच्छी आए इसके लिए वो इस कदर मशगूल हो जाते हैं कि उन्हें ये तक याद नहीं रहता कि वो कहाँ है। पानीपत से ऐसे ही एक मामला सामने आया जहां तीन नाबालिग बच्चे की रेलवे क्रॉसिंग पर सेल्फी लेते हुए जान चली गई।
पहली बार इंडियन आर्मी ने हिम मानव के रहस्यमय निशान तलाशने का दावा किया है। इंडियन आर्मी के आधिकारिक ट्विटर अकाउंट से जानकारी दी गई है। साथ में हिम मानव के निशान से जुड़ी कई फोटोज भी शेयर की गई है। लेकिन सोशल मीडिया पर तस्वीरें सामने आने के बाद यूजर्स इस पर सवाल भी उठाने लगे हैं। कई यूजर्स ने लिखा है कि आर्मी को तब तक इसे शेयर नहीं करना चाहिए जब तक इसकी अच्छी तरीके से पुष्टि नहीं हो जाती। दो सौ तिरासी साल पुराने वाडिया ग्रुप के वारिस नेस वाडिया को ड्रग्स रखने के मामले में जापान में दो साल जेल की सजा सुनाई गई है। वहां के सपोर्ट जिले की कोर्ट ने वीडियो वाडिया को सजा सुनाई है। सजा पांच साल के लिए सस्पेंड रहेगी। इस बीच नेस जापान में कोई और गैरकानूनी काम करते हैं तो उन्हें जेल भेज दिया जाएगा। इंटरनेशनल मीडिया ने यह जानकारी दी है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मार्च में जापान के होकाइडो आइलैंड के एयरपोर्ट पर गिरफ्तार किए गए थे। उनके पास पच्चीस ग्राम ड्रग्स मिली थी। नेस छुट्टियां बिताने के लिए जापान गए थे। पेट्रोल के दाम में दो दिन के विराम के बाद मंगलवार को फिर बढ़ोतरी दर्ज की गई। तेल कंपनियों ने पेट्रोल के दाम में पांच पैसे की बढ़ोतरी की है। इजाफे के बाद पेट्रोल की कीमत दिल्ली में तिहत्तर रुपये तेरह पैसे प्रति लीटर, कोलकाता में पिचहत्तर रुपये पंद्रह पैसे प्रति लीटर, मुंबई में अठहत्तर रुपये सत्तर पैसे प्रति लीटर और चेन्नई में पिचहत्तर रुपये नब्बे पैसे प्रति लीटर पर है। इसी तरह डीजल की कीमत में पांच से छह पैसे के प्रति लीटर की बढ़ोतरी दर्ज की गई। चारों महानगरों में डीजल के दाम में बढ़कर के क्रमशः छियासठ रुपये इकहत्तर पैसे, अड़सठ रुपये पैंतालीस पैसे, उनहत्तर रुपये तिरतालीस रुपये और सत्तर रुपये चालीस पैसे प्रति लीटर हो गए हैं। सप्ताह के पहले कारोबारी दिन मंगलवार को भारतीय शेयर बाजार की गिरावट के साथ शुरुआत हुई। कारोबार के शुरुआती मिनटों में सेंसेक्स एक सौ पचास अंकों तक टूट गया, जबकि निफ्टी में भी पचास अंकों से ज्यादा की गिरावट देखने को मिली। बता दें कि सोमवार को मुंबई में लोकसभा चुनाव होने की वजह से शेयर बाजार बंद थे। वहीं बुधवार को भी महाराष्ट्र दिवस होने की वजह से शेयर बाजार नहीं खुलेंगे। इस लिहाज से सप्ताह सिर्फ तीन दिन शेयर बाजार खुले रहेंगे। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल के दाम में आई नरमी से देसी मुद्रा रुपए में मंगलवार को भी मजबूती बनी रही। शुरुआती कारोबार में डॉलर के मुकाबले रुपया पिछले सप्ताह के आखिरी सत्र के मुकाबले तेईस पैसे के साथ मजबूती के साथ उनहत्तर रुपये अड़सठ पर बना हुआ था। इससे पहले रुपया पिछले सत्र के मुकाबले सत्रह पैसे की मजबूती के साथ सत्तर रुपये चौरासी पर खुला है। पिछले सप्ताह के आखिरी सत्र में शुक्रवार को रुपया चौबीस पैसे की रिकवरी के बाद सत्तर दशमलव शून्य एक पर बंद हुआ था। फिलहाल सुपरफास्ट हंड्रेड में इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।